नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं UttarPradesh की फटाफट खबरों पर। अलीगढ़ में गांजा बिक्री की रोकथाम के लिए पुलिस ने दबिश दी, जिसके चलते युवक की हार्ट अटैक से मौत हो गई, जिसके बाद आक्रोशित भीड़ ने पुलिस चौकी पर पथराव कर दिया। परिजनों ने पुलिस पर युवक के साथ मारपीट और घर में लूटपाट करने का आरोप लगाया है। फिलहाल पुलिस अधिकारी मामले की जांच कर रहे हैं। ग्रेटर नोएडा की दादरी पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हो गई है। मुठभेड़ के दौरान पुलिस की गोली लगने से बदमाश घायल हो गया है। घायल बदमाश से पुलिस ने एक तमंचा, कारतूस, बाइक बरामद की है। पुलिस ने घायल बदमाश को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया। बलिया के निजी विद्यालय में चोरों ने बड़ी वारदात को अंजाम दिया। चोर विद्यालय से चार पंखे, सोलर बैटरी सहित लाखों का सामान लेकर मौके से फरार हो गया, जिसके बाद इलाके में सनसनी फैल गई। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची है, लेकिन उसके बाद भी पुलिस की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं की गई। और वहीं सहारनपुर में शहीद निशांत शर्मा को उनकी अंतिम यात्रा में विदाई देने सड़कों पर हजारों लोग उतर आए। साथ ही भारत माता की जय और वंदे मातरम के नारे लगाए। आतंकवादी गतिविधि के चलते महज 30 साल की उम्र में सहारनपुर ने अपना जाबाज बेटा खो दिया है। शहीद निशांत शर्मा का पार्थिव शरीर देर शाम उनके आवास पर पहुंचा। आगरा में 25 दिन से गायब युवक का शव मिलने से गांव में हड़कंप मच गया। पुलिस ने शव को कब्जे में लेने का प्रयास किया, जिसके बाद परिजन और पुलिस में तीखी नोकझोंक हो गई। सूचना मिलते ही पुलिस टीम मौके पर पहुंची है, लोगों को शांत कराया। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के राष्ट्रीय बाल विकास पुरस्कार से सम्मानित छात्र से प्रधानमंत्री ने वर्चुअल बातचीत की और बधाई दी। प्रधानमंत्री से बातचीत होने पर छात्र और उसके परिवार में खुशी की लहर। बदायूं में पुलिस को देखकर हिस्ट्रीशीटर ने जहर खा लिया, जिसके बाद प्रशासन में हड़कंप मच गया। पुलिस ने फौरन बदमाश को अस्पताल में भर्ती कराया, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई है। जिसके बाद एक वीडियो सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रहा है। फिलहाल अधिकारी मामले की जांच करने की बात कह रहे हैं। हापुड़ में एक मंचले ने सोशल मीडिया पर लड़की का फोन नंबर मांगा, जिसके बाद लड़की के भाई ने मंचले को पकड़कर जमकर पीटा। पूरी घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। फिलहाल पुलिस की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं की गई। और वहीं इगलास में पुलिस और प्रशासन ने संयुक्त रूप से कार्रवाई करते हुए राशन के चावल से भरी गाड़ी पकड़ी। लगभग 500 बोरा राशन का चावल बताया जा रहा है। राशन का चावल टॉप फाइव माफिया का बताया जा रहा है। पहले भी इस माफिया के घर से हजारों कुंटल गेहूं और चावल पकड़ा गया है। पुलिस आगे की कार्रवाई में जुटी। प्रतापगढ़ में रास्ते खुलवाने गई पुलिस पर दबंगों ने हमला कर दिया, जिसके बाद इलाके में अफरा तफरी मच गई है। दबंगों के हमले से सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल घायल हो गए। घटना के बाद बदमाश मौके से फरार हो गए। फिलहाल पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है, आगे की कार्रवाई की जा रही है। फिलहाल यूपी फटाफट में सिर्फ इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।